Now please put the heading. किसी को कोई भी क्वेरी है इसमें जो मैंने अभी तक बताया? एनी क्वेरी? ठीक, okay. Now please put the heading random variable. Random variable, ठीक है, ध्यान देना। अगर मान लो, देखो क्या लिखा है, Random Variable, ठीक है, ध्यान देना। X plus y is equal to 10। X और y यहां पर दो वेरिएबल्स हो गए, एकदम ध्यान देना, x और y यहां पर दो वेरिएबल्स हो गए। तो अगर मान लो मैं ये बोलता हूं कि x takes the value 4, तो y क्या वैल्यू लेगा? 6। X takes the value 5, तो y क्या वैल्यू लेगा? 5। माने x जैसे जैसे वैल्यू लेगा वैसे वैसे y लेगा एंड वाइस वर्सा। तो ये तो वेरिएबल हो गया। Why random variable? देखो ध्यान देना, मान लो मैंने दो Coin Toss किए, दो कॉइन मैंने टॉस किए, तो मेरा सैंपल स्पेस क्या बनेगा? And what is sample space? Sample space is the set of all possible outcomes. Sample space is the set of all possible outcomes. तो क्या क्या आउटकम्स मेरे हो सकते हैं? Head head, head tail, tail head and tail tail. ठीक है, अगर मान लो मैंने दो Coin Toss किया है तो यही मेरा सैंपल स्पेस हो सकता है, करेक्ट? यस और नो? ये मेरा सैंपल स्पेस हो सकता है। ओके, हेड हेड का मतलब क्या हुआ? दोनों बार मैंने Coin Toss किया और दोनों बार मेरा हेड आया। हेड टेल मतलब पहली बार हेड, दूसरी बार टेल, टेल हेड मतलब पहली बार टेल, दूसरी बार हेड एंड टेल टेल। ठीक है, तो ये मेरा सैंपल स्पेस हुआ। अब मैं डिफाइन करता हूं एक इवेंट को। ठीक है, देखो मैंने यहां पर x को डिफाइन किया है as number of heads. X को मैंने क्या डिफाइन किया है? Number of heads. तो एक बात बताना, x क्या-क्या वैल्यू ले सकता है? एक बात बताना मेरे को कि x क्या-क्या वैल्यू ले सकता है, बताओ मेरे को, x क्या-क्या वैल्यू ले सकता है? X can take the value 0, 1 and 2. X can take the value 0, 1 and 2. क्यों? क्योंकि number of heads can be either 0, okay, Number of heads can be either zero, it can be one, it can be two. ठीक है, तो मैंने यहां पर क्या किया पता है आपको? अब देखो ये जो सैंपल स्पेस जो था, इससे कुछ समझ में आ रहा है तुम लोग को? Head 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 tail, mean क्या है, वेरिएंस क्या है, स्टेटिस्टिकल प्रॉपर्टीज क्या है, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो स्टार्ट हम लोग Random Variable से करते हैं हमेशा। डिफाइन किया है मैंने, x is my random variable, मतलब एक ऐसा रूल, एक ऐसा रूल, ध्यान दीजिएगा, एक ऐसा रूल जिससे मैं नंबर्स एसोसिएट कर पाऊं, जिससे मैं नंबर्स एसोसिएट कर पाऊं with each element of the sample space, with each element of the sample space. ठीक है, अब देखो x will take the value zero, ठीक है, x will take the value zero मतलब दोनों टेल, टोटल पॉसिबल आउटकम क्या है चार, उनमें से एक ऐसा आउटकम है जिसमें x will take the value zero, तो x will take the value zero, x will take the value one, इसका कोई मतलब नहीं बन रहा है अभी भी। मतलब तब बनेगा जब हम लोग प्रोबेबिलिटी को एसोसिएट करेंगे। मतलब तो तब बनेगा ना जब हम लोग प्रोबेबिलिटी को एसोसिएट करेंगे। तो Random Variable क्या हुआ, ध्यान से सुनना, एक ऐसा रूल जिससे मैं नंबर्स को एसोसिएट कर पाऊं with each element of the sample space. ठीक है, और एक काम ध्यान से सुनना, मैंने क्या किया, नंबर्स को एसोसिएट कर दिया। Now total possible outcomes, now total possible outcomes is equal to four. ठीक है, अब ध्यान देना, व्हाट इज प्रोबेबिलिटी? प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है? Favourable number of outcomes divided by total number of outcomes. Probability मतलब क्या है? चांस, इतना में इतना। तुम रास्ते में जा रहे थे, भेलपूरी खा रहे थे, तीन रास्ता आया, कोई भी एक रोड में जाओगे, और मैंने और एक और कोई भी रोड में जाने का प्रोबेबिलिटी इक्वल है, मतलब सारे में तुम कोई भी एक में जाओगे इसका प्रोबेबिलिटी इक्वल है, तो तुम कोई भी एक रोड में जाओगे इसका प्रोबेबिलिटी क्या आएगा, वन बाई थ्री, क्योंकि तीन रास्ते निकल रहे हैं, तुम किसी एक रास्ते में जाओगे इसका प्रोबेबिलिटी क्या है, वन बाई थ्री। ठीक है, दो रास्ते निकल रहे हैं हाफ, चार रास्ते, चौरस्ता है, चौरस्ता है, हो सकता है तुम वहीं से घूम जाओ, हो सकता है तुम दायां जाओ बायां जाओ सीधा जाओ। तो अब तुम चौरस्ते में खड़े हो बीच में एकदम, अब तुम कहां जाओगे, प्रोबेबिलिटी इज वन बाई फोर।
अज्यूमिंग कि भाई तुम बैक भी जा सकते हो, तुम सीधा भी जा सकते हो, तुम दाएं भी जा सकते हो, बाएं भी जा सकते हो, और सबका इक्वल प्रोबेबिलिटी है। तो प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या हुआ? Favourable number of outcomes divided by total number of outcomes. अभी कुछ, अभी सुनो, डोंट राइट, डोंट राइट, पहले समझा दूंगा, समझ में आ जाएगा, सबके मुंह से हाँ सुन लूंगा, फिर लिख देंगे, ठीक है। अभी खाली सुनते जाओ, ध्यान देना। तो Random Variable क्या है? Random variable is a rule by which we can associate numbers with each element of the sample space. And what is sample space? Sample space is a set of all possible outcomes. एक डाई थ्रो किया, लूडो खेला है ना, सब्सिडी, तो लूडो तुम लोग खेल रहा था, गोटी कितना में खुलता है कमेंट बॉक्स में बताना, तो गोटी कितना में खुलता है कमेंट बॉक्स में बताइए। छह। क्या प्रोबेबिलिटी की छह आएगा? जीरो। कभी आता ही नहीं मेरा तो, जब सबका खुल जाता था फिर उसके लास्ट में जाके मेरा खुलता है। दया बोल के, दया, दया आता है भगवान को मेरे पे कि भाई अब तो इसका गोटी खोल देते हैं। जब वो लॉकडाउन चल रहा था ना, कौन सा गेम सबसे ज्यादा हिट हुआ था? लूडो किंग, क्या तेरा? मैंने बहुत बदमाश था वो गेम, जानबूझ के कटवा देता था। तो अभी क्या है, सिक्स आएगा, जोक्स अपार्ट, सिक्स आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है वन बाय सिक्स, क्योंकि वन से लेके सिक्स तक डाई में पूरा नंबर्ड है, ठीक है। फेवरेबल तुमको क्या चाहिए? सिक्स, तो the probability will be one by six. तो एक सेकेंड और एक चीज लिख रहे हैं, probability of any event A, मतलब कोई भी एक इवेंट का होना, इवेंट मतलब क्या हो गया? सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस। चीज को समझना, तुमने एक डाई थ्रो किया तो इवेंट क्या हुआ? ऑड नंबर आना, तो डाई में ऑड नंबर क्या है? वन थ्री फाइव। डाई में ऑड नंबर क्या है? इवन नंबर क्या हो गया? Two four six. Total numbers क्या है? छह। तो ऑड नंबर आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? Three by six. Even number आएगा, इसका प्रोबेबिलिटी क्या है? ठीक है, तुमने एक इवेंट डिफाइन किया, getting a head, getting a head, एक Coin Toss कर रहे, गेटिंग अ हेड वन बाई टू, क्योंकि दो आउटकम है, हेड या फिर टेल, उसमें से किसी एक तुमको चाहिए, ठीक है। ताश खेला है? ताश, ताश नहीं, ताश कौन कौन खेला? हैंड रेस करो यहां पर, शर्माने वाला कोई बात नहीं है, हैंड रेस करिए, हाँ हैंड रेस करिए, वेरी गुड। ताश में क्या होता है, आ, माने चार टाइप का चीज होता है, देखो एक मिनट, हाँ ध्यान देना, ताश के बारे में मैं बताऊं तो ताश में क्या होता है, टोटल में 52 cards divided into 4 sets, 52 cards divided into 4 sets, तो हर एक सेट में 13 कार्ड होते हैं। इक्का 2 से लेके 10, के क्यू जे, के क्यू जे, तो इक्का is not a face card, ace बोलते हैं इंग्लिश में, ace, ace is not a face card. तो in total there are 52 cards. So what is the probability of getting a face card? In each of the sets there are 3 face cards, king, queen, jack. तो 3 into 4 12. So what is the probability? 12 by 52. Simple. So probability is favorable number of outcomes divided by total number of outcomes. ठीक है, तो एकदम ठीक है, ओके। अब ध्यान सुनना, favorable number of outcomes divided by total number of outcomes, ठीक है। और इवेंट क्या हो गया? It is a subset of sample space. Events का मतलब क्या हो गया? It is a subset of sample space. माने सैंपल स्पेस में तो सारी चीजें आ गई ना, उसका एक पार्ट, उसका एक अंग, ठीक है। अब ध्यान दो, वापस से, वापस से क्या था? अब सिंस मैंने प्रोबेबिलिटी डिफाइन कर दिया, अब देखो हम लोग कैसे कैसे स्टेटिस्टिक्स के अंदर अंदर घुस रहे हैं। ध्यान देना, एक फ्लो चार्ट बनाएंगे, एक फ्लो चार्ट बनाएंगे। सबसे पहले Random Variable को मैंने डिफाइन किया, नंबर ऑफ हेड्स, ठीक है, नंबर ऑफ हेड्स। तो फिर मैंने देखा कि कितना आ सकता है, 0 1 2, तो मैंने नंबर्स एसोसिएट कर दिया with the help of random variable. अगर Random Variable नहीं होता तो नंबर्स एसोसिएट नहीं कर पाता with each element of the sample space, ठीक है। तो अब जैसे क्या है, ध्यान देना, टोटल में there are 4 possible outcomes, तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स क्या है, 4। अब फेवरेबल ध्यान से सुनना, अब फेवरेबल ध्यान से सुनना, प्रोबेबिलिटी लिखते कैसे देख लो, लिखते कैसे देख लो, x, capital X which is the random variable will take the value 0, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है? X will take the value 0, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है? Favorable number of outcomes divided by total number of outcomes. सिर्फ एक ऐसा केस है जिसमें 0 नंबर ऑफ हेड्स आएंगे, कौन सा वाला? Tail tail. Probability x is equal to 1, 2 by 4, क्योंकि head tail tail head. Aditi Surana, head tail tail head. Shruti Kamboj ji समझ में आ रहा है? हाँ ठीक है, वेरी गुड। साम्यक जी, साम्यक समझ में आ रहा है? साम्यक very good. Yash Mittal is from Uttarakhand, yes, very good.
हमको तो बहुत पसंद है पहाड़ी जगह, भाई कितना ठंडा ठंडा लगता है वहां पर पहाड़ में। हाँ हाँ बहुत अच्छा है, ठीक है। तो x will take the value zero, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है? वन बाई फोर। कैसे? दो है, दोनों, दोनों हेड आएगा, क्या बोल रहे हो? X will take the value zero मतलब क्या? दोनों हेड आएगा, नंबर ऑफ हेड्स मैंने बोला ना, ये देखो नंबर ऑफ हेड्स, तो दोनों हेड आएगा, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है? वन बाई फोर, क्योंकि एक ऐसा चांस है, एक ऐसा चांस है जिसमें क्या हो सकता है, दोनों हेड आ सकता है। तो अब मैंने प्रोबेबिलिटी निकाल दिया, अब मैंने प्रोबेबिलिटी निकाल दिया, इससे अब हम लोग एक डिस्ट्रीब्यूशन बना सकते हैं जिसमें मैंने प्रोबेबिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होगा, टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होगा। तो अब मैंने एक डिस्ट्रीब्यूशन बना देना है इसका, कैसे बना देंगे देखो, x zero, one और two. Random variable x can take the value zero, one and two, और नीचे में आ जाएगा probability capital X is equal to small x. इसका मतलब क्या है, कैपिटल एक्स जो मेरा Random Variable है वो स्मॉल एक्स वैल्यू लेगा। बेटा डाउट प्लीज कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, ठीक है। पारस जी अपना डाउट प्लीज कमेंट बॉक्स में टाइप, टाइप कर दीजिए। एकदम ध्यान से सुनते जाओ, सुनते जाओ, सुनने का पैसा दिया है। X will take the value x is what, one by four, two by four, one by four. क्या किया इस टेबल में मैंने, ये जो टेबल मैंने बनाया है, अगर कोई मेरे से पूछे क्या किया क्या किया, तो मैं क्या जवाब दूंगा उसको बताओ। गाना नहीं सुने ला? नहीं, नाम नहीं लिया बेटा, ये तो बॉलीवुड क्लास नहीं चल रहा है ना। ये PDF है, probability distribution function, ठीक है। मैंने क्या किया इसमें, प्रोबेबिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। प्रोबेबिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया मतलब one by four, two by four, one by four. One, मेरे साथ साथ बोलो, one by four, two by four, one by four. X will, अब देखो सब कुछ कंप्लीट लग रहा होगा। X will take the value one, इसका क्या प्रोबेबिलिटी है, टू बाई फोर, ठीक है। मैंने Random Variable के हेल्प से प्रोबेबिलिटीज एसोसिएट कर दिए, ठीक है। मैंने क्या किए, प्रोबेबिलिटीज एसोसिएट कर दिए। X will take the value two, कोई मतलब नहीं बन रहा था। X will take the value two with how much probability, the answer is one by four. Capital X मेरा Random Variable हो गया, स्मॉल एक्स मेरा डमी वेरिएबल हो गया। डमी मतलब एवई, ठीक है। देखो अब सुनते जाओ। अब ये क्या है? Probability distribution function, ठीक है, probability distribution function. Okay, yes, I just see the chat box once. Uh, yes Paras, you can ask your doubt. Paras Madan, okay, no doubt. अरे वाह, वेरी गुड। सब लोग अपना कैमरा ऑन रखेंगे, कोई कैमरा ऑफ नहीं करेगा। अंश शर्मा, कंप्लेन कर दूँगा पापा को। चलो अब लिखेंगे, हेडिंग लगाइएगा Random Variable, हेडिंग लगाइएगा Random Variable, लिखिएगा, हेडिंग लगाइएगा Random Variable और लिखिएगा random variable is a rule, random variable is a rule. आप लोग को मेथड समझ में आ गया? पहले समझ लेंगे फिर लिख लेंगे, ठीक है। Random variable is a rule for associating numbers, for associating numbers with each element of the sample space. Random variable is a rule for associating numbers with each element of the sample space. Full stop. Random variable is a rule for associating numbers with each element of the sample space. ठीक है, इसके बाद में इसके नीचे लिखना sample space, sample space dash देके लिखना set of all possible outcomes, set of all possible outcomes, set of all possible outcomes. उसके नीचे लिखना इवेंट, उसके नीचे लिखना event, subset of sample space, subset of sample space, full stop. Example, example, tossing a coin and getting a head, tossing a coin and getting a head, full stop. ठीक है, उसके बाद में लिखना let us take next, next line, let us take the speed is fine ना, राइटिंग का स्पीड इज फाइन, ठीक है, सबको कोई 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 भी दिल में शंका हो तो बोल देना, ठीक है, शर्माना मत, ठीक है। तो लिखो, let us take the example of tossing two coins. Let us take the example of tossing two coins. Let us take the example of tossing two coins. Full stop. उसके नीचे लिखना sample space, sample space, sample space, head head, जैसे लिखा है लिख दो, head head, head tail, tail head, tail tail. ठीक है, इसके नीचे लिखना now let us define the random variable x. Now let us define the random variable x to be the number of heads. Now let us define the random variable capital X to be the number of heads. उसके नीचे लिखना जैसे मैंने यहां पर लिखा है, जैसे मैंने यहां पर लिखा है ना, उसके नीचे वैसे लिखना x कोलन देके नंबर ऑफ हेड्स। फिर उसके नीचे लिखना x कोलन देके 0 1 2। ठीक है, फिर उसके नीचे लिखना total possible outcomes, total possible outcomes is equal to 4, total possible outcomes is equal to 4। उसके नीचे लिखना probability of any event A, probability जैसे मैंने लिखा ना पूरा ऐसे ही लिखो as it is, favourable number of outcomes divide by total number of outcomes, यहां तक पूरा लिखो। उसके बाद में ये वाला टेबल बनाओ, x 0 1 2, नीचे लिखना probability capital X is equal to small x, 1 by four, two by four, one by four. और इस टेबल को नाम दे देना probability distribution function या फिर probability mass function, PMF, probability mass function और probability distribution function. ठीक है, यहां तक सबको समझ में आया? Everyone cool, everyone please thumbs up दिखा दो। कुछ लोगों का तो मेरे को चेहरा ही नहीं दिख रहा है, कोई अपना कैमरा नहीं ऑफ करेगा। श्रीप्रिया जी आपको समझ में आ रहा है? Yes, very good. Okay, Nikhil Nambiar, ठीक है, he is not interested in replying, no problem. Tanish Khurana, okay, कोई बात कोई बात, ठीक है, सह लेंगे थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये देखो, ये हो गया। अब ये बेसिक हम लोग ने किया, ये बेसिक हम लोग ने किया, ठीक है। नाउ चलो आगे चलते हैं। Yes sir, I am here, okay okay, आगे। अच्छा, हम दोनों से भी पूछेंगे आगे चले क्या, तो तुम लोग बोलना चलो, ठीक है। आगे चले क्या? हाँ देखो सब लोग लिख रहे हैं चलो, वेरी गुड। ऐसे क्या बातचीत होने से तो ठीक नहीं लगता, ऐसे मतलब ऐसा लगता है वन वे क्यों रहे, ऐसे बोलते रहो ना, हाँ ऐसे बोलते रहो चलो। अब ध्यान देना नोटेशन पे, capital X is equal to small x, ये मेरा हो गया Random Variable का नोटेशन। कैपिटल एक्स मेरा Random Variable है जो कि स्मॉल एक्स वैल्यू लेगा। अब ये स्मॉल एक्स के जगह में तुम्हारा डमी वेरिएबल कैपिटल, कैपिटल नहीं सॉरी, छोटा ए भी हो सकता है, छोटा एस भी हो सकता है, छोटा टी भी हो सकता है। डमी मतलब वो क्या वैल्यू ले रहा है, ठीक है। Capital X is equal to small t, मतलब कैपिटल एक्स मेरा Random Variable है जो कि स्मॉल टी वैल्यूज लेगा। तो मेरे को ऐसा मत क्वेश्चन पूछना, सर आपने तो capital X is equal to small x कराया था, एग्जाम में तो capital X is equal to small a आ गया, मैं तो कंफ्यूज हो गया, ठीक है। सबसे पहले दो टाइप का मेरा Random Variable होता है, एक होता है डीआरवी, एक होता है सीआरवी। सर मेरे गाड़ी का नाम भी सीआरवी है। तो डीआरवी मतलब discrete random variable and CRV मतलब continuous random variable, ठीक है। एनयूओयूएस होता है, ठीक है, कंटिन्यूअस का स्पेलिंग। तो ठीक है, अब ध्यान देना। Okay, one common example, one common example. अभी जैसे मान लो तुम लोग रूम का एसी ऑन करता है, ठीक है, रूम का एसी ऑन करता है, तो जो रिमोट होता है उसमें ना कभी भी पॉइंट फाइव में देखना वो नहीं रहेगा। रिमोट में क्या रहता है, सोलह, सत्रह, अट्ठारह ऐसे रहता है। हाँ, अब एडवांस एसी में रहता होगा, मतलब नॉर्मल एसीज में तो सिक्सटीन के बाद सेवनटीन एटीन ही रहता है, ठीक है। एडवांस एसीज में तो एकदम पूरा एक्यूरेट रहता होगा, मैं देखा नहीं कभी वैसा, ठीक है। बट सोचो अगर आपका रिमोट जो नॉर्मल, मैं आपको इसका बात करूं तो देखो यहां पर देखो, ये दिख रहा है सबको ये रिमोट, देखो ऐसे ये रिमोट में अभी 22 दिखा रहा है, ठीक है, 22 दिखा रहा है और 22 के बाद 23। बट रूम टेम्परेचर जो होता है ना, ऐसा जरूरी नहीं है कि वो 22 ही रहे। वो क्या होगा, अगर मान लो तुमको कूलिंग चाहिए तो 22 के बाद मान लो वो धीरे धीरे करके गिर के गिर के 21 में आता है, करेक्ट। तो रिमोट का जो पैनल है, एसी रिमोट का जो पैनल है, that is what, discrete random variable. It can take the value 16, 17, 18, but the room temperature can be between 16 and 32. If you like get a device जिससे तुम्हारे रूम का टेम्परेचर मेजर हो, तो वो ऐसा नहीं हमेशा 22 दिखाएगा या फिर 22 के बाद सीधा थर्ट-, आ, 23 दिखाएगा और अगर कम किए तो 21 दिखाएगा, ऐसा नहीं होता है। Let's talk about, uh, let's say suppose ऐसा, जब मान लो तुम्हारा Random Variable ऐसा कुछ वैल्यूज ले 1 2 3 4 5, और जब मान लो कुछ ऐसा हो x can take any value from 1 to 5। यहां पर discrete random variable में there is something known as point wise. 1 पे कितना प्रोबेबिलिटी है, 2 पे कितना प्रोबेबिलिटी है, और यहां पर होगा इंटरवल वाइज। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? एक हो गया तुम्हारा पॉइंट वाइज, उस पॉइंट पे कितना है, और एक हो गया तुम्हारा इंटरवल वाइज। अब ध्यान से सुनना मेरा बात को, एकदम एकदम ध्यान से, फोकस। अब सुनो, तो discrete random variable and continuous random variable, ठीक है। तो Discrete का मतलब क्या हो गया, पॉइंट वाइज, उस पॉइंट पे। अब जैसे एक और एग्जांपल मैं क्या ले सकता हूं, एसी वाला तो एग्जांपल ले लिया मैंने, एसी वाले एग्जांपल में बोलने का मतलब ये आप लोग खुद सोच के देखो। अब जैसे मान लो मेरा एसी चल रहा है 22 में, मैं एक कम किया मतलब मैं 21 करूंगा उसको, तो जरूरी थोड़ी कि उसी पॉइंट पे मेरा 22 से गिर के 21 हो जाएगा, नहीं। अब वो क्या होगा, जब मैंने 21 किया तो धीरे धीरे कूलिंग होता सा होगा ना वो। तो अगर मान लो 2 मिनट के बाद में 21 होता है, तो 1 मिनट के बाद में हल्का 21.5 या फिर समवट कुछ वैसा होगा ना वो। तो जो रूम का जो टेम्परेचर है that can take any value from 16 to 32। उसमें वैसा नहीं है कि वो 16 के बाद सीधा 17 ही लेगा फिर 18 ही लेगा, वैसा नहीं है। लेकिन हाँ, एसी का जो पैनल है उसमें देखोगे तो 16 फिर 17 फिर 18 फिर 19 and so on. Clear everyone? ठीक है, ओके, हाँ ओके। एक और एग्जांपल लेते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं जो हम लोग यहां पर लिख भी सकते हैं, नंबर ऑफ क्लेम्स, और यहां पर आ जाएगा अमाउंट ऑफ क्लेम्स।
इसका मतलब क्या है, ध्यान देना, number of claims and amount, amount of claims का मतलब क्या है। मैं एक इंश्योरेंस कंपनी चलाता हूं, ठीक है, या फिर मान लो मेरे पास कोई स्टूडेंट आता है, तो स्टूडेंट क्या आधा आएगा, डेढ़ आएगा, ढाई आएगा, ऐसा तो नहीं होता ना, या तो एक स्टूडेंट आएगा या फिर दो आएगा। जैसे हम लोग यहाँ पर 28 पूरे स्टूडेंट्स हैं, मतलब समझ रहे हो, 28 पूरे स्टूडेंट्स हैं, तो नंबर ऑफ क्लेम्स जो है, एक इंश्योरेंस कंपनी के पास में क्लेम आता है, हम लोग जो प्रीमियम पे करते हैं, अगर वो इवेंट हो जाता है तो फिर इंश्योरेंस कंपनी को हम लोग क्लेम सबमिट करते हैं कि भैया देखिए मेरे संग ये इवेंट हुआ है, इसी चीज का मैंने इंश्योरेंस लिया था, जिसका मुझे था इंतजार, वो घड़ी आ गई है, ठीक है, तो आप लोग अब मेरे को क्लेम दीजिए। तो वो जो क्लेम जो सबमिट इंश्योरेंस कंपनी के पास कितना क्लेम आ रहा है, तो वो तो आधा पौना नहीं आ सकता है ना, या तो वो होगा या फिर नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अमाउंट ऑफ क्लेम सोचो, छत्तीस हजार एक रुपया पचास पैसा, ऐसा भी होता है। जानबूझ के वो लोग ऐसा फिगर करता है ताकि दिखाने के लिए बहुत अच्छा है, मतलब समझ रहे हो बात को। तो अट्ठाईस हजार नौ सौ इक्यावन रुपया साठ पैसा, तो अमाउंट ऑफ क्लेम्स तो कुछ भी हो सकता है, ऐसा थोड़ी है कि दस दस का ही इंटरवल में होगा या फिर पांच पांच का ही होगा या फिर पैसा में नहीं हो सकता, हो ही सकता पॉइंट में, ठीक है। तो amount of claims, okay, so amount of claims is considered to be generally continuous random variable and number of claims is considered to be discrete random variable, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में भी पूछ सकते हैं। Now how to calculate probability, how to calculate probability. अब जैसे मान लो वन पे जो प्रोबेबिलिटी है और टू पे जो प्रोबेबिलिटी है, इन दोनों को अगर मैं सम कर दूंगा, ठीक है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, Discrete में क्या होता है ना, हम लोग समेशन कर सकते हैं। Discrete में क्या होता है, हम लोग ऐसे समेशन कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लो मेरे को टोटल प्रोबेबिलिटी निकालना होगा तो मैं यहां पर करूंगा समेशन और मैं यहां पर करूंगा integration, because integration is nothing but it is continuous summation. अगर summing over a continuous range रहेगा तो मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेशन। लेकिन अगर पॉइंट्स रहेंगे स्पेसिफिक, उसमें अगर मेरे को सम करना होगा तो मैं समेशन यूज करूंगा। Probability x is equal to one plus probability x is equal to two, discrete random variable. One से टू में कितना है, तो वन से टू में इंटीग्रेट करूंगा, ठीक है। मैं जो भी वेरिएबल ले रहा हूं, फॉर एग्जांपल रूम टेम्परेचर सोलह से बीस के बीच में रहेगा, इसका क्या प्रोबेबिलिटी, तो सोलह से बीस में इंटीग्रेट करेंगे हम लोग, ठीक है। तो अगर मान लो मेरे को टोटल प्रोबेबिलिटी निकालना होगा तो Discrete Random Variable में हम लोग यूज करेंगे समेशन और continuous Random Variable में हम लोग यूज करेंगे इंटीग्रेशन, ठीक है। सब लोग इसको कॉपी कर लीजिए प्लीज। कूल एवरीवन, ये सबको समझ में आ रहा है?
श्रद्धा का नेटवर्क इशू है। टेलीग्राम पे मैसेज किया।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने क्या बोला था? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। हम तुम लोग को बोलता है अपना तीन महीना दे दो, CS1 से आजादी दूंगा। ठीक है, तो तीन महीना, बस तीन महीना। ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया सबका। ओके, आगे चले। अब हेडिंग लगाना discrete random variable, discrete random variable. तो discrete random variable में सबसे पहले हम लोग का वो जो एग्जाम्पल था ना, लाइक एग्जाम्पल ऑलरेडी डन, ऐसे लिख दो अबव। वो जो एग्जाम्पल अपने किए थे ना वो discrete random variable का ही था। ठीक है, वो जो एग्जाम्पल अपने किए थे that was of discrete random variable only. ठीक है, अब एक ध्यान देना, इसमें सबसे पहले हम लोग जो करेंगे वो तुम्हारा होगा PDF, probability distribution function.
Probability distribution function. तो probability distribution function तो मैंने वहां पर आप लोग का बनवा दिया था, ठीक है। अब करना क्या है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले इसमें लिखेंगे नोटेशन। ध्यान से देखो, स्मॉल एफ मतलब PDF, कैपिटल एफ मतलब सीडीएफ। स्मॉल एफ मतलब PDF, तो अभी ध्यान देना, ये स्मॉल एफ है, कैपिटल एक्स नीचे और यहां पर स्मॉल एक्स। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। ये सारे नोटेशन है probability distribution function के, ठीक है। अब ध्यान देना, तो अगर इस नोटेशन के हिसाब से हम लोग चले तो हम लोग का एफ एक्स जीरो क्या हो जाएगा बेटा, माने x will take the value zero या फिर एफ जीरो या फिर probability capital X is equal to zero is equal to what, one by four, ठीक है। F x one is equal to F one is equal to probability capital X is equal to one which is equal to two by four. समझ में आया नोटेशन? तो इसका मतलब क्या है, probability distribution function. तो ये मेरे सारे notations हो गए, ठीक है। तीसरा वाला लिख लो खुद से, F x two is equal to F two is equal to probability capital X is equal to two which is equal to one by four. इसके बाद में लिखना conditions for a valid PDF, लिखो। इसके बाद में लिखना conditions for a valid PDF. तो what are the conditions for a valid PDF, ध्यान देना। पहला है fx should be greater than equal to zero for all x, क्योंकि सुनना मेरा बात को, प्रोबेबिलिटी कभी भी नेगेटिव हो नहीं सकता है, तो इसलिए लिखा है। दूसरा देखना, summation of fx over the range of x should be equal to one, क्योंकि टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होता है। तो ये दोनों कंडीशंस जो PDF सेटिस्फाई करेगा वही बनेगा वैलिड PDF, ठीक है। कॉपी कर लो इसको आराम से।
अब जैसे देखना, एक एग्जांपल देखो, fx is equal to x minus two by five, ठीक है, और यहां पर x का रेंज देखो वन टू थ्री फोर फाइव। अब ध्यान से सुनना, सबसे पहला बात, अगर मान लो ये सब भूल जाओ, अभी तो मैंने तुम लोग को बोल दिया कि हम लोग discrete random variable कर रहे हैं, लेकिन एग्जाम में पहचानोगे कैसे कि हम लोग discrete random variable कर रहे हैं, उसका आइडेंटिफिकेशन सुनो ध्यान से। सबसे पहले हम लोग को देख के क्या समझना है कि ये discrete random variable है कि ये continuous random variable है। तो वो कैसे समझ में आएगा? X का रेंज देख के समझ में आएगा। X का रेंज देख के समझ में आएगा कि ये discrete random variable है कि ये continuous random variable है। तो इसको देख के क्या समझ में आ रहा है? पॉइंट वाइज प्रोबेबिलिटी वन पे, टू पे, थ्री पे, फोर पे, फाइव पे, तो इसका मतलब क्या है? ये discrete random variable है। अब दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए, लेकिन इसमें देखो सेटिस्फाई हो नहीं रहा है। आप जैसे ही x का वैल्यू को वन डालोगे तो fx का वैल्यू लेस देन जीरो हो गया, which is not possible, therefore not a valid PDF. लिख दो not a valid PDF, not a valid PDF. दूसरा देखना, fx is equal to x square by thirty, x का वैल्यू है वन, टू, थ्री और फोर। तो आप लोग सबसे पहले वैल्यूज निकाल लो। कैसे निकालेंगे वैल्यू, एकदम ध्यान देना। हम लोग क्या कर सकते हैं, F1, F2, F3 और F4, ये चार तो वैल्यू सबसे पहले निकाल लो। कैसे निकालेंगे? One by thirty, four by thirty, nine by thirty, sixteen by thirty, ठीक है। और इन सबका सम करो, सोलह प्लस नौ प्लस चार प्लस एक, तो F1 plus F two plus F three plus F four, सबका जब हम लोग सम करेंगे तो आंसर आएगा one. So this is a valid PDF. समझ में आ रहा है सबको मैं क्या बोल रहा हूं?
नेक्स्ट देखना, fx is equal to one by four, x is equal to one two three four. तो देखो F1 क्या होगा, वन बाई फोर, क्योंकि यहां पर तो x है नहीं, वन डालेंगे तो भी वन बाई फोर, टू डालेंगे तो भी वन बाई फोर, थ्री डालेंगे मतलब वो भी वन बाई फोर, और अगर फोर डालेंगे तो भी वन बाई फोर। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन। देखो सबका प्रोबेबिलिटी सेम है और चारों का जब मैं सम करूंगा तो आंसर क्या आएगा, one. F x greater than equal to zero and summation of f x is equal to one. तो इसका मतलब क्या है, वैलिड PDF. ठीक है, कूल एवरीवन। एक देखना, f x is equal to x by five, x का रेंज देखो वन टू थ्री फोर फाइव। तो यहां पर जब आप लोग करेंगे, ध्यान से सुनना, सारा पॉजिटिव तो आ जाएगा, बट अब जैसे ही फाइव डालोगे तो आंसर क्या आ रहा है, वन, और जब बाकी सारा डालोगे तो ऑब्वियस बात है क्या आ जाएगा, वन से बड़ा आ जाएगा सबका सम। तो not a valid PDF because summation of f x is greater than one. समझा? जैसे ही फाइव डालेगा आंसर वन आ गया, तो इसका आंसर क्या होगा, one by five plus two by five plus three by five plus four by five plus one. तो समेशन एफ एक्स तो वन से बड़ा हो गया ना, तो not a valid PDF, not a valid PDF. ठीक है सामियक जी, समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, ओके। अब इसके बाद आगे बढ़ने के लिए हम लोग को एक बार sequence and series का रिवीजन करना पड़ेगा। ठीक है, तो हेडिंग लगा देना, हेडिंग लगा देना sequence and series, हेडिंग लगा देना sequence and series.
तो Sequence and Series में ध्यान से सुनना, सबसे पहले आएगा एपी। एपी मतलब अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, आप लोग पूरा लिखेंगे अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। तो सबसे पहले एपी में हम लोग को क्या-क्या चीज सीखना होता है। एपी में नंबर्स कैसे होते हैं, A, A plus D, A plus two D, dot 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 ऐसे जाता है, ठीक है। यहां पर क्या होता है, कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस जैसे टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, तो कॉमन डिफरेंस कितने का, टू का। यहां पर हम लोग का जो एन टर्म होगा वो क्या होगा, A plus N minus one into D, ठीक है। यहां पर हम लोग का जो एस एन होता है वो क्या होता है, N by two into A plus L, where L is the last term, where L is the last term. और एक फॉर्मूला क्या होता है, N by two, two A plus N minus one into D, ठीक है।
Two two A N minus one
ध्यान देके लिखो इसको पूरा को। मान लो ए से बी जा रहे हैं तो लास्ट वाला बी है, उसके पहले वाला क्या हो जाएगा, बी माइनस डी, उसके पहले वाला B minus two D and so on. अब इसमें क्या क्या हम लोग को देखना है, देखो one plus two plus three plus dot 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 up to N, sum of the first N natural numbers, वो क्या हो जाएगा, N into N plus one by two.
N into N plus one
Sum of the squares,
N into N plus one into N plus two by six.
N N plus one, two N plus one by six, ठीक है। Sum of the cubes,
N into N plus one by two का whole square.
N into N plus one by two का whole square, sum of the cubes, ठीक है। तो ए हम लोग का हो गया फर्स्ट टर्म, एन हम लोग का हो गया नंबर ऑफ टर्म्स, डी हो गया कॉमन डिफरेंस। अब आ जाते हैं GP में, हेडिंग लगाना geometric progression. ऐसे शॉर्ट फॉर्म तो लोग नहीं लिखोगे, मैं पूरा ही लिख दे रहा हूं।
नेक्स्ट, यहां तक हो गया?
सम ऑफ क्यूब का कोई लिखा है, कोई सम ऑफ क्यूब का फॉर्मूला देखना उसको।
यस श्योर, देख लो। ठीक है, ठीक है एवरीवन। इसके बाद नेक्स्ट लिखना geometric progression. तो geometric progression में क्या होता है, नंबर देखो, A, A R, A R square, A R cube and so on.
By A
तो इसका जो एन एट टर्म होगा वो क्या होगा, A R to the power N minus one. Common ratio, second term by first term, third term by second term. अब इसमें क्या होता है, जो एस एन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है बताना, A R to the power N minus one by R minus one
R minus when r is greater than 1, greater than 1,
if R is very good. और एक क्या होता है,
uh, a to the power 1 minus r to the power n by 1 minus r if r is smaller than 1.
हाँ, if R is less than one. एक और होता है एस इनफाइनाइट का,
हाँ, a by 2 1 minus
A by one minus R, है तभी पॉसिबल है when R lies between minus one and one. देख लो इसको आराम से। ये हमने Sequence and Series का फटाफट से क्विक रिवीजन किया। दो टाइप का series होता है अगर हम लोग देखेंगे तो, एक होता है, ऐसा क्यों है ध्यान से सुनना, माइनस वन और वन के बीच में, एक होता है कन्वर्जिंग series. तो कन्वर्जिंग series का मतलब क्या होता है, मान लो मेरा कॉमन रेशियो हाफ है तो मेरा series कैसे जाएगा, two one half one by four one by eight one by sixteen and so on.
1 by 1 by
तो इसमें क्या हो रहा है, नंबर्स छोटा हो रहा है, तो इसका मेरे को वैल्यू निकालना पॉसिबल है। लेकिन अगर मान लो मेरा आर का वैल्यू टू है तो इस केस में series कैसे जाएगा, two four eight sixteen thirty two, तो ये तो इंफिनिटी तक चला जाएगा ना।
4 6 infinity.
तो इसको बोलते हैं डाइवर्जिंग series और इसको बोलते हैं कन्वर्जिंग series. तो इस टाइप का इनफाइनाइट निकालना पॉसिबल है, इस टाइप का इनफाइनाइट निकालना पॉसिबल नहीं है, जस्ट फॉर थॉट। ठीक है, ओके, अब नेक्स्ट एक क्वेश्चन लिखना, क्वेश्चन लिखना, fx is equal to 2x by k k plus 1, और यहां पर x का जो रेंज है वह है 1 2 3 dot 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 up to k। ठीक है, तो इस केस में हम लोग को यह दिखाना है कि ये वैलिड PDF है कि नहीं है। तो देखो कैसे करेंगे, summation of fx, x runs from 1 to k, तो मतलब क्या हो जाएगा 2 बाय k, k plus 1 तो कांस्टेंट हो गया क्योंकि समेशन तुम्हारा x का है। अब x वैल्यू कैसे कैसे लेगा, पहले लेगा 1, फिर लेगा 2, फिर लेगा 3, फिर डॉट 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 करके k लेगा, k लेगा। Sum of first k natural numbers, and what is the answer of the sum of first k natural numbers?
K plus k, k into k plus 1 by 2.
K, k plus 1 by 2, तो कट कुटा के क्या आ जाएगा 1। So therefore it is a valid PDF. देख लो इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्या करना है हम लोग को, एक ऐसा C का वैल्यू निकालना है जिसके लिए वो PDF वैलिड हो जाए। एक ऐसा C का वैल्यू लिखो, find a value for C, find a value for C such that the PDF turns out to be a valid PDF. Find a value for C such that the PDF turns out to be a valid PDF. ठीक है, ध्यान देना। पहला क्वेश्चन, fx is equal to cx, x का रेंज दिया हुआ है 1 2 3 4 5, ठीक है।
तो क्या करेंगे? Summation of f x over the range of x should be equal to one. तो c तो कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। One plus two plus three plus four plus five is equal to one. तो c का वैल्यू क्या आ जाएगा मेरा? One by fifteen. Next, f x is equal to C five by x, ठीक है, मैंने c into five by x. तो यहां पर x का जो मेरा रेंज है वो है one two three four five. तो आप कैसे करेंगे, ध्यान देना, फाइव सी तो बाहर आ जाएगा, ठीक है, अंदर में क्या बचेगा? One by one plus one by two
Two by one.
plus one by three plus one by four plus one by five is equal to one.
अच्छा।
ध्यान देना इस क्वेश्चन पे, इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान देना इसमें बिल्कुल। बताना सी का वैल्यू कितना आ रहा है, धरब हो रहा है?
हाँ सर, हो गया। Twelve by one.
Okay, next, F x is equal to C x square. X का वैल्यू क्या है? 1 2 3 dot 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 up to k. तो summation of F x over the range of x where x runs from 1 to k is equal to 1. तो c तो तुम्हारा बाहर आ जाएगा, 1 square plus 2 square plus dot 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 k square is equal to 1. तो c का value c into what? K,
K plus two k plus one
k plus 1, 2k plus 1 by 6 is equal to 1. तो यहां पर से मेरा c का वैल्यू क्या आ जाएगा? 6 by k, k plus 1, 2k plus 1.
into k plus one
ठीक है, ध्यान देना एकदम। ठीक है, एक सम और करो। Fx is equal to C 1 by 4 whole to the power x and x runs from 1 2 3 dot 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 up to infinity. तो summation of fx, x runs from 1 to infinity is equal to 1. तो c तो बाहर आ गया, 1 by 4 plus 1 by 4 square plus 1 by 4 cube dot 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 up to infinity is equal to 1. अब देखो ना, 1 by 4, 1 by 4 का होल स्क्वायर है बेसिकली, और क्या, क्योंकि 1 का स्क्वायर तो 1 ही होता है ना। तो ये क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट GP. और देखो यहां पर आर का जो वैल्यू है वो भी क्या है, माइनस वन और 1 के बीच में है। तो क्या बोल सकते हैं, C A by 1 minus R. अब इसको सॉल्व कर लो,
Three C equals to three.
C is equal to three आएगा। चेक करो सब लोग, माने वन बाई फोर का जो स्क्वायर है उसको क्या लिख सकते हैं, वन बाई फोर का होल स्क्वायर है तो वही ना, one by four to the power x है, तो वन बाई फोर का स्क्वायर, ये इसको अगर ऐसे लिखना है तो ऐसे भी लिख सकते हैं, इसका पूरे का स्क्वायर,
पूरा का क्यूब।
उसका पूरे का क्यूब, ठीक है। तो कॉमन रेशियो क्या है, वन बाई फोर है, one by four is getting multiplied by one by four again. Clear everyone? यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत तो प्लीज बोलिए। नेक्स्ट हेडिंग लगाना, Graph of PDF, मतलब PDF का ग्राफ कैसा दिखता है। अपने अगर उसका बात करें, अपना वो जो कॉइन वाला जो एग्जांपल था, तो यहां पर मैं मेजर करूंगा x को और यहां पर मेजर करूंगा probability capital X is equal to small x को। तो ये जीरो है, ये वन है और ये टू है। ध्यान देना एरो में, ये है तुम्हारा वन बाय फोर, ये है तुम्हारा टू बाय फोर, ठीक है। तो जीरो पे हाइट कितना है, वन बाय फोर, वन पे हाइट कितना है, टू बाय फोर, फिर टू पे हाइट कितना है, और बाकी कोई भी सब जगह प्रोबेबिलिटी क्या है, जीरो।
One by four. One.
माने यहां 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 सब जगह देखो हाइट है ही नहीं, तो मतलब प्रोबेबिलिटी जीरो है, ठीक है। वाई एक्सिस पे जहां जहां पर हाइट है उसी उसी पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। ध्यान देना एकदम। हाँ बोलो।
वो एरो क्यों लगाते हम लोग?
एरो मतलब दिखा रहे हैं उसको और कुछ नहीं है।
तो हम लोग नॉर्मल मार्किंग से वहीं तक रख नहीं सकते, बस वहीं तक, मतलब एरो लगाना थोड़ी ना है।
नहीं नहीं तुम समझ नहीं रहे, मतलब कितना प्रोबेबिलिटी है वो दिखा रहे हैं। अरे मतलब ऐसे कर ले या फिर कैसे भी कर ले, कोई दिक्कत
मतलब एरो नहीं लगा तो चलेगा?
नहीं। एरो मतलब दिखा दो ना उसको अपना हाइट है और क्या।
इतना हाइट है, नहीं मैं पूछ रहा कि अगर नहीं दिखाए तो चलेगा?
हाँ
जैसे एक बायोग्राफ नहीं हो जाता, खड़ा कर दिया बस।
बार ग्राफ तो तुम अलग चीज बोल रहे हो उसमें तो।
बायोग्राफ को मोटा करने, लेकिन सिंगल लाइन में बोल रहा बस एक लाइन खड़ा कर दिया तो वो चलेगा?
हाँ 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 हाँ, कुछ एक इंडिकेटर रहना चाहिए ना कि वो हाइट है बोल के वो एरो दिखाते हो, और कुछ नहीं है, ठीक है। ये ला सबको क्लियर हो गया, ठीक है। अब एकदम ध्यान से देखो इधर, यहां पर जो मैंने लिखा है ना ये नोटेशन, ये जो है इसका मतलब क्या है देख लो, लिख लो।
Probability at a particular point.
नहीं दिख रहा हमको। सर वो फ्रेम से कट रहा है, एट के बाद कट है फ्रेम से।
नहीं तो
यहाँ पे कट रहा है।
तुम लोग फुल स्क्रीन वगैरह कुछ किया होगा,
नहीं।
नहीं दिख रहा है।
नहीं, वो स्क्वायर हो जाता है ना अभी अपडेट के बाद, गूगल मीट पिन करने के बाद।
Probability at a particular point, probability at a particular point का मतलब क्या है? एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कितना प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। और याद आ रहा होगा आप लोगों को, मैंने discrete random variable में क्या बोला था? पॉइंट वाइज प्रोबेबिलिटी, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। Just give me a moment.